Kawardha के रेंगाखार थाना क्षेत्र के लोहरीडीह में हुए आगजनी कांड का मामला लगातार तूल पकड़ता जा रहा है। बुधवार को न्यायिक हिरासत में रखे गए आरोपी प्रशांत साहू की जेल में मौत के बाद हड़कंप मच गया। ग्रामीण और परिजनों ने पुलिस पर मारपीट के गंभीर आरोप लगाए हैं। इस बीच प्रदेश के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने घटना की गंभीरता को देखते हुए कड़ा एक्शन लिया है और I P S Vikash Kumar को निलंबित कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि इस पूरे मामले में अफसर ही जो है वो लीड कर रहे थे। I P S Vikash Kumar घटना के रोज देर रात डिप्टी सी एम विजय शर्मा भी लोहरीडीह पहुंचे थे और पीड़ित के परिवार से मुलाकात की थी। दस लाख की मुआवजा राशि की घोषणा देने की बात भी जो है उप मुख्यमंत्री और गृह मंत्री विजय शर्मा ने की थी। हालांकि फिर भी इस पूरे मामले पर अब सियासत तेज है, लेकिन पहले सुना देते हैं आपको कि गृह मंत्री विजय शर्मा ने इस घटना पर क्या कहा था।
गांव वालों को, कुछ लोगों को पीटा गया। तो जिन्होंने, जो बड़े अधिकारी थे उन पर कार्रवाई हुई। यहाँ पे श्री विकास कुमार हैं, उनको माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देशानुसार निलंबित किया गया और यहाँ पर पीड़ित परिवार को मुआवजे की घोषणा माननीय मुख्यमंत्री जी ने की है, के माध्यम से की गई है। साथ ही साथ ऐसे परिवार के लोग वो सारे के सारे कल अंत्येष्टि में सम्मिलित हो सकें, इस बात की व्यवस्था की गई है। आगे जांच भी इस विषय का निर्धारित किया जाएगा।
गृहमंत्री विजय शर्मा Kawardha पहुंचे थे, स्थितियों का जायजा लिया था। दस लाख रुपए की सहायता राशि देने की उन्होंने घोषणा की। हालांकि इस बीच सियासत लगातार Kawardha को लेकर जारी है। कांग्रेस प्रदेश में कानून व्यवस्था खत्म होने की बात कह रही है। भूपेश बघेल ने गृहमंत्री विजय शर्मा के साथ मृतक प्रशांत किशोर की, प्रशांत की जो है वो फोटो लगाकर ट्वीट भी किया है। गृहमंत्री के गृह जिले Kawardha में पुलिस के कारनामे जो है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रहे हैं, ये कह रहे हैं भूपेश बघेल। अब खबर आई है कि हिरासत में लिए गए युवक प्रशांत साहू की पुलिस पिटाई से मौत हो गई है। विडंबना है कि उनकी गृहमंत्री विजय शर्मा जी से निकटता भी थी, यही तस्वीर उन्होंने पोस्ट की है। भूपेश बघेल आज कांग्रेसी नेताओं के साथ पीड़ित के अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए Kawardha भी पहुंचे हैं। तस्वीरें वहां से भी आई हैं। वहां पीड़ित के परिवारजनों और ग्रामीणों के साथ उन्होंने चर्चा की है। साथ ही Kawardha जेल जाकर भी बाकी लोगों से मिलने पहुंचे हैं भूपेश बघेल। क्या कुछ कहा उन्होंने, वो सुनिए।
पीट पीट के मार डाले। उसकी माँ के भी शरीर में बहुत चोटों के निशान है, वो चल नहीं पा रही, खड़े नहीं हो पा रही है। और ये भी बता रही जो जेल में है वो चल नहीं पा रहे हैं और उनसे काम लिया जा रहा है, खा नहीं पा रहे हैं, खून की उल्टियाँ कर रहे हैं। इतनी बर्बरता तो कभी सुनने में नहीं आया जो अब सुनाई पड़ रहा है। इलाज की कोई व्यवस्था नहीं है और जेल में ही तड़प तड़प के लोग मर रहे हैं। ये जो जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होना चाहिए।
तो लगातार सियासत हो रही है। वहां पर गृह मंत्री पहले पहुंचे थे, बाद में पूर्व सीएम भूपेश भी वहां पर पहुंचे। उन्होंने जो है इस पूरे मामले में प्रदेश सरकार पर कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं। हालांकि इन सब के बीच जो महिलाएं हैं उनकी भी उनके भी बयान सामने आए हैं। पुलिस प्रशासन ने किस तरीके से उन पर बर्बरता की है, जो आरोप वो लगा रहे हैं वो भी सुन लीजिए।
पुलिस वाले मारे हैं सब, पुलिस मैडम मन मारे हैं।
जेल में पिटाई नहीं हुआ है भैया इनका, थाना
नहीं, ये मारे थाना में, थाना में।
थाने में, थाने में, हाँ।
हाँ, यहाँ गली में बेजा मारपीट करे हैं भैया।
हम्म।
कमा कर आए थे बाहर से वो चार बजे।
एक पति एकदम मारे।
मेरे घर में कोई मेरे सास ससुर को भी ले जाए तो मैं बोले गांव में थे वो लोग, लेकिन मेरे पति तो बाहर से आए हैं ना, वो तो कुछ नहीं किया, उनको काहे के लिए ले जा रहे हो बोले तो तेरे को हैदराबाद ही निकाल।
हम्म।
तो मैंने बोली मेरे पास टिकट है बस का और मेरे दवाई गोली भी है, जो वहाँ इलाज कराए हैं, तबीयत खराब था तो आए हैं, उनके छाती दर्द है क्या है, तो मैं उनका दवाई गोली भी दिखा रही हूँ। बोले तो ऐसे उनको हाथ को रखे पुलिस वाले और पीछे से मरोड़े और डंडा से दिए। मेरे ससुर जी को ऐसा दबाए, उनके गला को चलता ही कि नहीं बोले जी वर्दी में थे।
मेरे सहयोगी वेदांत शर्मा मेरे साथ इस खबर पर सीधे जुड़ गए। वेदांत का रुख करते हैं कुछ और अपडेट्स के लिए। वेदांत, लगातार ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है, महिलाएं भी सामने आ रही हैं, कह रही हैं कि हमारे साथ भी बर्बरता हुई है, मारपीट की गई है। भूपेश बघेल पहुंचे हुए थे, फिलहाल स्थितियां कैसी बनती हुई देख रहे हैं आप वहां पर?
देखिए, स्थिति बहुत ही भयावह है यदि मैं कहूं, क्योंकि मैं अभी-अभी उस गांव से होकर आ रहा हूं भारत, जिस गांव में एक युवक की मृत्यु हो गई है।
हम्म
हालांकि मामला तो बड़ा है, आगजनी हुई है, दो लोगों की मौत पहले ही हो चुकी है, अब तीसरी मौत तो जेल के अंदर हुई है। और उस मां का रुदन भी मैंने देख कर आया, मैं देख कर आया हूं, जो मां अपने सत्ताईस साल के बेटे के रोने के बाद रोती हुई ये बता रही थी कि कैसे पुलिस ने उनके बेटे को और उन्हें भी कैसे डंडे से वार किया है। और अभी अभी भूपेश बघेल भी वहां से होकर आए हैं और दीपक बैज जो पी सी सी चीफ हैं वो भी Kawardha पहुंचे हुए हैं, कुछ ही देर में अभी मीडिया को संबोधित भी करेंगे। कुल मिलाकर मामला बहुत गंभीर है विवेक, क्योंकि पुलिस की अभिरक्षा में न्यायालय में जेल के अंदर यदि किसी की मौत हो जाती है तो मामला निश्चित तौर पर बड़ा हो जाता है, क्योंकि एक सत्ताईस साल का युवक है, उसकी एक छोटा सा बेटा है, उसकी पत्नी ऑलरेडी पहले ही उसकी मौत हो चुकी थी, तो एक एक बेटा बस अब रह गया, एक बेटा अनाथ हो गया है।
हम्म
तो बड़ा सवाल उठता है यहाँ पर शासन प्रशासन के ऊपर में कि ऐसी घटनाएं क्यों हो रही हैं और यदि जो, जो कोई भी जवाबदाही जिसकी भी बनती है उसके ऊपर कार्यवाहियां तुरंत से तुरंत होनी चाहिए। ऐसी जनता मांग करते हुए भी Kawardha में अभी ये बातें होने लगी हैं। जी भारत।
निश्चित तौर पर पहले तो पूरा गांव जो है, पहले पूरा गांव इस चीज में संलिप्त नजर आता है वेदांत, पूरा गांव जो है वो कानून को तोड़ते हुए दिखाई देता है, पुलिस पर पथराव होता है, लेकिन जब पुलिस के हाथ में बारी आती है तो पुलिस भी तो कानून तोड़ते ही दिखाई दे रही है।
जी बिल्कुल, यही सवाल जो विपक्ष के नेता हैं वो भी यही सवाल उठा रहे हैं कि जो जिन्होंने गलत काम किया उनके खिलाफ कार्यवाही होनी चाहिए, लेकिन कार्यवाही विधिगत होनी चाहिए। लेकिन पुलिस जिस हिसाब से डंडे बरसाती हुई नजर आई है, उनके कुछ सोशल मीडिया सोशल मीडिया में कुछ वीडियोस भी अब वायरल होने लगे हैं जिसमें पुलिस के जवान पुलिस कप्तान के सामने ही डंडे बरसाते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो निश्चित तौर पर अब ये बातें हो रही हैं कि जब पुलिस ही कानून को हाथ में लेने लगे तो उनके ऊपर कार्यवाही कौन करेगा, ये बड़ा सवाल उठ रहा है। हालांकि डिप्टी सी एम पहुंचे थे कल, उन्होंने एक सीनियर I P S अधिकारी है यहाँ के, जिन जिनको जो एडिशनल एस पी के पद पर यहाँ Kawardha में पदस्थ थे उनको सस्पेंड जरूर किया गया है, लेकिन अभी भी जो परिवार के जन है उनकी मांग है कि इस पे न्यायिक जांच होनी चाहिए।
लेकिन वेदांत बहुत जरूरी है, वेदांत बहुत जरूरी है कि जो गलतियां अब तक हो गई हैं उस चीज को और आगे नहीं बढ़ाया जाए।
और
बहुत जरूरी है कि बहुत संजीदगी से इस चीज को डील किया जाए, क्योंकि कानून व्यवस्था बिगड़ सकती है अगर लगातार इस पर राजनीति हो। और विजय शर्मा का आपने जिक्र किया, उन्होंने कहा था कि लाश पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।